Pappu yadav की पत्नी रंजीत रंजन ने यह आरोप लगाया है कि उन्हें पुलिस पकड़ कर ले गई है, उनके साथ कुछ भी हो सकता है। गांधी मैदान थाने में नौ घंटे से बैठा कर रखे हैं। अगर ये नौ घंटे अगर उन्हें अभी वहाँ नहीं रखा जाता तो यह और भी कोरोना महामारी में लोगों की सेवा कर सकते थे। मगर फ़िलहाल ये बातें जो अभी निकल कर आ रही है कि मधेपुरा पुलिस मधेपुरा से निकल चुकी है और पप्पू यादव को गिरफ्तार कर ले जाएगी। बत्तीस साल पुराना मामला है, उसमें पप्पू यादव की गिरफ्तारी उसी को लेकर हुई थी। पहले गांधी मैदान थाना यह कहते हुए सुबह में ले ले जब ले जा रही थी तो यह कहते हुए नजर आ रही थी कि पप्पू यादव को लॉकडाउन के नियम जो तो, तोड़ा गया है उसको लेकर लिया जा रहा है। लॉकडाउन के नियम के उल्लंघन के कारण उन्हें पकड़ कर ले जाया जा रहा है और पहले हाउस अरेस्ट किया गया, फिर बाद में फिर यह पता चला कि मधेपुरा पुलिस आएगी और ले जाएगी। बत्तीस साल पुराने मामले में इनकी गिरफ्तारी हुई है और रंजीत रंजन काफ़ी गंभीर आरोप लगा रही हैं कि कुछ भी हो सकता है अभी पप्पू यादव के साथ। इससे पहले यह बता दें कि एक यह भी एक खबर आई है, इस खबर में कितनी सच्चाई है कि 22 मार्च को कोर्ट ने वारंट जारी की थी। सूत्रों के हवाले से यह बताया गया है कि मधेपुरा पुलिस के लिए यह निकाली गई थी। उसके बाद मधे मधेपुरा पुलिस को आने में देरी है। पप्पू यादव लगातार मीडिया से भी फ़ोन कॉल करके बात कर रहे हैं और अपनी बातें और अपनी मांगें बता रहे हैं। उसके बाद अभी जिस प्रकार से पप्पू यादव सीधे तौर पर तानाशाही और हिटलर शाही सरकार की बातें कर रहे थे मीडिया से बात करते हुए, उसी दरमियान रंजीत रंजन फिर लगातार मीडिया में आ रही हैं और वह भी अपने पति पप्पू यादव को बचाव में आ रही हैं। इससे पहले बता दें कि रंजीत रंजन कांग्रेस से सांसद रही हैं और अभी जो सबसे बड़ी खबर है कि क्या पप्पू यादव को अब मधेपुरा में पकड़ कर ले जाया जाएगा, तो क्या वहाँ पर अब वहाँ के हिसाब से फिर वहाँ पर उन्हें शिफ्ट किया जाएगा। ऐसा कहा जा रहा है कि मीडिया से दूरी बनाने के लिए या और भी कुछ बातें, मगर बत्तीस साल पुराना मामला का खुलना पप्पू यादव के लिए खतरे की घंटी है, क्योंकि जो उनका बैकग्राउंड रहा है, जो उनका इतिहास रहा है, वह एक आपराधिक रिकॉर्ड्स का रहा है और बाहुबली नेता के तौर पर भी जाने जाते रहे हैं। तो कहीं ना कहीं और जिस प्रकार से पप्पू यादव पिछले कई समयों से जो अपने काम के जरिए लोगों के दिलों में एक जगह बनाने में कामयाब हो गए थे, तो कहीं ना कहीं वो जो जिस प्रकार से राजीव प्रताप रूडी के प्रकरण के बाद से ही इन पर नकेल कसने की बात जो चार पाँच दिनों से चल रही थी, अब वह लगता है पूर्णतः सही साबित हो रहा है। यही कारण है कि बत्तीस साल पुराने मामले और भी ऐसे कई मामले जब खुलेंगे विधायक के मर्डर की और भी कई अपहरण कांड और भी कई शूटर द्वारा शूट किए गए कई लोगों को, तो ऐसे कई मामलों में Pappu yadav की नामों नाम जगजाहिर हो सकते हैं। रंगदारी, बाहुबल में Pappu yadav का नाम आ सकता है और है भी। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही कहेंगे कि लगातार देखते रहिए Jhakas Bharat, ऐसे तमाम खबरों और मुद्दों के साथ हम आते रहेंगे। जगह जगह पर कई जो इनके पार्टी कार्यकर्ता समर्थक हैं वो लगातार बिहार सरकार, नीतीश कुमार और नरेंद्र मोदी के मुर्दाबाद और पुतला दहन कर रहे हैं अलग अलग प्रकार से। अभी के लिए इतना ही कहेंगे। Jhakas Bharat को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।